हालो फ्रेंट्स वेल्कम टू मैंने वीडियो और आप देखें इंफोर्मेशन बाई विशेक और मैं हूँ आपका इंफोर्मेशन एक्सपर्ट हम आपके लिए लाते हैं नर्सिंग से जुड़ी सभी तरह की इंफोर्मेशन सबसे पहले तो अगर आप हमाया चनल पना है तो इस चैनल को सबस्क्राइब करें और सबसे पहले नोटिफिकेशन काने के लिए प्लीज प्रेश प्रेशन से जोड़ी पीडिएफ देते हैं अपने टेलीग्राम चैनल इंफोर्मेशन बाई वीशेक पर अगर वो आपने भी तक जोईन नहीं किया है तो उसका लिंक में डि इस चैनल इस इस इन दी एक्स्ट्रमिल रसेच प्रोजेक्ट फंड़ बाई ICMR अटर्प्रिंसेपल इंवेस्टिगटर रू रंकर राइच अससेंट प्रॉपर्सर द्पार्मेंट आफ कमुनिटी मेडिसें फैंली मेडिसें एम्स गॉरगपूर प्लेश जो रहेगी पोस् लास्ट ऑफ रिसीवेंग अप्लिकेशन चुरहीगी वो रहेगी 25 ऑफ मार्च 2023 तेल 5 पीम डेट अफ इंटर्व्यू ट्विएट्ट मार्च 2023 एट 8.30 एम तो आपको समय से वहां पहुचना होगा अगर आप समय से नहीं पहुचेंगे तो वो आपको एंटर्टेन नहीं कर करेंगे तो प्लीज इस चीज़ का ध्यान रखेगा इस विकेंसी में अप्लाय करने के लिए आपको जो इनका प्रिस्काइब फॉर्मेट है अप्लिकेशन फॉर्म का वह फिल करकर आप जो इस वक्त स्क्रीन पर यह लिंक देख पा रहे होंगे इस लिंक पर जाकर अटेश स्टाफ के लिए इस में क्या पॉर्शुरिटी है जूनियर नर्स एंड लेडी हेल्थ विजिटर की इसमें पोस्ट रहने वाली है वेकेंट पोस्ट इसमें एक रहेगी एनन के आप इसमें अप्लाय कर सकते हैं आपको मिनिमम फाइव यह का एक्स्पीलियन्स होना चाहिए इसमें जो आपको सेलरी यह प्रोवाइड करेंगी वो रहेगी 18,000 पर मांथ मैक्सिमा में इसमें 28 इयर्स दे रखी है 10 यह जो रहने वाला है इस वेकेंसी के लिए वो रहेगा इनिशली पीरिड आफ वन एयर और लस दें यह डिपैंड करता है प्रोजेक के ऊपर कितनी ज रहने वाला है वो रिटन एक्जाम होगा या इंटरिव्यू या दोनों ही हो सकते हैं यह डिपैंड करता है स्लेक्शन कमेटी के ऊपर जो स्लेक्टिड कैंडिडेट होंगे उनको जॉइन करना होगा विदिन 15 डेज ऑफ दी डिडिरेशन ऑफ रिजल्ट तो आप इस चीज के लिए भी प्रपेर रहें आपको अप्लिकेशन फर्म का जो प्रिस्काइब फर्मिट है वो अप्रोड करना होगा इनके दिये हुए लिंक पर वो मैं आपको पहले ही बता चुका हूं और लिंक भी मैं आपको दिखा चुका हूं जो शॉट्लिस्टेट कैंडिडेट उनको समिट करने होगी कॉपी अफ एप्लिकेशन फर्म विद कम्प्लीट सेट अफ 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 एटेस्टेट कोपी जो भी वेरिफिकेशन होगा तो उसके लिए आप अपने साथ और वन सेट ऑफ फोटो कॉपी अपने सारी दोक्यमेंट की अपने साथ लेकर जाएं अगर आप अप अपने साथ लेकर जाना होगा नो अब्जेक्शन सर्टिफिकेट जो की आप अपने करन्ट अब्लोय से लेकर जाएंगे at the time of walk-in interview अगर no objection certificate आपके पास नहीं होगा तो आपको walk-in interview के लिए allow नहीं किया जाएगा तो आप इस चीज का ध्यान रखिएगा application form का जो format है वो fill करते वक्त आपको ध्यान रखना होगा कि आपको उसको neatly clean fill करना होगा otherwise अगर आपने ऐसा नहीं किया किसी भी तरह की overwriting या आपने whitener का use उस पे किया तो वो reject कर दिया जाएगा तो आप इस चीज का भी ध्यान रखिएगा blue and black ball pen से ही आप इसको fill करिएगा जो की block letters में रहेगा आपको अगर कोई भी column nil छोड़ना है तो आप उस पर any लिख दीजेगा आपको ऐसे ही उसको नहीं छोड़ना है बिना कुछ लेखे तो आप इस चीज का भी please ध्यान न कियेगा interview के वक्त आपको जो documents लेकर जाने होंगे उनकी list आप इस वक्त screen पर देख सकते हैं आपको क्या-क्या लेकर जाना है तो आप ये देख सकते हैं इसकी जो PDF है वो भी हम आपको अपने telegram चनल पर दे देंगे link description में है आपको अपने साथ one set of self-attest photocopies of the documents वो भी लेकर जानी है क्योंकि वहाँ पर किसी भी तरह की facility नहीं है photocopy की तो आप इस चीज का भी please ध्यान लखेगा आप अप ready होकर बिल्कुर जाईएगा ये इनका application का prescribed format है जो आपको मिल जाएगा हमारे telegram चनल पर ये आप देख सकते हैं link description में है जाकर join करिए और form को download करिए apply करने से पहले आप इनकी terms and condition अच्छे से read करीजेगा अगर आपको ये information अच्छी लगी हो